हेलो स्टूडेंट्स, हम Operating System के सब्जेक्ट के अंदर Memory Management का चैप्टर डिस्कस कर रहे थे, जिसमें लास्ट लेक्चर के अंदर हमने बात की थी मेमोरी मैनेजमेंट टेक्निक्स के बारे में। हमने लास्ट लेक्चर के अंदर देखा था कि मेमोरी मैनेजमेंट टेक्निक्स को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, एक है Contiguous और दूसरी टाइप है नॉन Contiguous। और इन टाइप्स को मज़ीद डिफरेंट कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है, जैसे कि Contiguous को दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है। पहली है फिक्स Partitioning और सेकंड है वेरिएबल Partitioning। आज हम बात करेंगे फिक्स Partitioning के बारे में और देखेंगे कि किस तरह से Operating System fix partitioning technique के तहत मेमोरी को मैनेज करता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फिक्स Partitioning को समझना। फिक्स Partitioning का दूसरा नेम है स्टैटिक Partitioning। इसके कॉन्सेप्ट को समझने के लिए हम यहाँ पर रैम की एक डायग्राम बनाते हैं। आपको पता है कि रैम आपके कंप्यूटर का वर्किंग एरिया होती है और जितने भी प्रोग्राम्स आपके एग्जीक्यूट होते हैं वो रैम के अंदर होते हैं। तो जैसे ही आप कंप्यूटर को स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले आपका Operating System रैम के अंदर लोड हो जाता है और जैसे ही Operating System रैम के अंदर लोड होता है, ये फिर इस रैम को मैनेज करना यानी कि मेमोरी को मैनेज करना स्टार्ट कर देता है। तो फिक्स Partitioning में वो कहते हैं number of partitions are fixed, कि Operating System बेसिकली करता क्या है, ये जो रैम की बाकी स्पेस रह जाती है इसको फिक्स नंबर ऑफ पार्टीशन में डिवाइड कर देता है। इसका क्या मतलब है कि सपोज ये जो रैम है Operating System इसको क्या करता है, इसको चार पार्ट्स में डिवाइड कर देता है, वन, टू, थ्री और फोर। इसको आप कहते हैं फिक्स Partitioning, कि जैसे ही Operating System एग्जीक्यूट हुआ उसने इस रैम को फिक्स नंबर ऑफ पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, तो इसलिए इसका नेम फिक्स Partitioning रखा गया। अब यहाँ पर इन पार्टीशन का कोई ना कोई एड्रेस होगा, लाइक ज़ीरो, वन, टू, थ्री इन पार्टीशन का एड्रेस है। नेक्स्ट वो कहते हैं size of each partition may or may not same, कि जो पार्टीशन हमने बनाई है इन पार्टीशन का जो साइज़ है वो सेम भी हो सकता है और सेम नहीं भी हो सकता। इसलिए मैंने यहाँ पर दो यहाँ पर डायग्राम्स रैम की बनाई थी कि सपोज Operating System क्या करता है, यहाँ पर इन पार्टीशन का साइज़ फिक्स नहीं रखता, लाइक इनका साइज़ कुछ यूँ होता है four M B, six M B, eight M B और टेन एम बी। या ऐसा भी हो सकता है कि इन तमाम पार्टीशन का जो साइज़ है वो सेम हो, लाइक तमाम पार्टीशन का साइज़ सपोज है सिक्स एम बी। तो ये दोनों सिनेरियोज फिक्स Partitioning के अंदर हो सकते हैं, लेकिन जो नंबर ऑफ पार्टीशन हैं वो फिक्स होंगी। वो हम जैसे ही Operating System लोड होगा वो इन मेमोरी को फिक्स नंबर ऑफ स्लॉट्स में डिवाइड कर देगा, लेकिन साइजेस जो हैं वो दोनों तरह हो सकते हैं, सेम भी हो सकते हैं और डिफरेंट भी हो सकते हैं। तो ये तो बेसिक कॉन्सेप्ट था फिक्स Partitioning का।
अब हम देखते हैं कि जब प्रोसेस आएगा तो हम उस प्रोसेस को इस Operating System के अंदर किस तरह से मैनेज करेंगे। तो पहला सिनेरियो ये हो सकता है कि सपोज आपके पास एक प्रोसेस वन आया जिसका साइज़ था फोर एम बी। अब हम क्या करेंगे, इस प्रोसेस वन को हमने इसको मेमोरी के अंदर लोड करना है। तो हम देखेंगे कि सबसे छोटा ब्लॉक कौन सा है जिसमें हम इस प्रोसेस को लोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये जो हमारे पास फोर एम बी का ब्लॉक है, हम इस पी वन को इस ज़ीरो वाली स्लॉट के अंदर लोड कर सकते हैं क्योंकि ये परफेक्ट फिट आ जाएगा। इस तरह से एक और प्रोसेस आता है प्रोसेस टू, जिसका साइज़ है सिक्स एम बी। तो यहाँ पर हम सिक्स एम बी इस स्लॉट वन के अंदर लोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखें ये जो प्रोसेसेस हैं ये बगैर किसी प्रॉब्लम के रैम के अंदर लोड हो रहे हैं। तो इस केस को हम कहेंगे कि ये बेस्ट केस है कि यहाँ पर आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई, जो प्रोसेस आ रहा है वो आपके रैम के अंदर परफेक्टली लोड हो रहा है। लेकिन यहाँ पर कुछ केसेस ऐसे भी हो सकते हैं कि यहाँ पर एक प्रॉब्लम आएगी, उसकी तरफ देखते हैं। सपोज करें कि आपके पास एक प्रोसेस वन आया जिसका साइज़ था थ्री एम बी। अब हम जब इस प्रोसेस को लोड करेंगे इस स्लॉट के अंदर तो यहाँ पर हमारे पास वन एम बी की स्पेस रह जाएगी। इस तरह से एक और प्रोसेस आता है पी टू जिसका साइज़ थ्री एम बी है। तो अब इसको हम कहाँ पे लोड करेंगे? ये फोर एम बी वाली जगह पर तो हम लोड कर नहीं सकते क्योंकि ऑलरेडी एक प्रोसेस आ चुका है। तो हमें इसको ये वन वाले ब्लॉक के अंदर लोड करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर इसको लोड कर देता हूँ। जब मैं यहाँ पर लोड करूँगा तो यहाँ पर एक और स्पेस जिसे हम होल भी कहते हैं वो क्रिएट हो जाएगा। इसी तरह से लेट्स सपोज एक और प्रोसेस प्रोसेस थ्री आता है जिसका साइज़ सिक्स एम बी है। इसको मैं लोड करता हूँ इस टू वाले ब्लॉक के अंदर, तो यहाँ भी एक होल बन जाएगा। तो ये छोटे छोटे जो होल बन रहे हैं यहाँ पे आपकी मेमोरी वेस्ट हो रही है क्योंकि इस जगह पर मैं कोई और प्रोसेस लोड नहीं कर सकता क्योंकि एक ब्लॉक के अंदर सिर्फ एक ही प्रोसेस आ सकता है और बाकी की जो स्पेस है वो आपकी वेस्ट हो रही है। तो इस प्रॉब्लम को आप कहते हैं internal fragmentation. ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। अक्सर पूछा जाता है कि internal fragmentation किस टेक्निक के अंदर ऑकर होती है। तो फिक्स Partitioning के अंदर जो प्रॉब्लम ऑकर होती है उसे internal fragmentation कहते हैं। जो यहाँ पर ये छोटे छोटे होल्स बन रहे हैं, हमारी मेमोरी वेस्ट हो रही है, इसको आप internal fragmentation कहते हैं। अब ये सेकंड केस था। इसके अलावा एक और केस भी हो सकता है कि सपोज आपके पास एक प्रोसेस आता है पी वन जिसका साइज़ है फोर्टीन एम बी। तो क्या इस प्रोसेस वन को हम इस मेमोरी के अंदर लोड कर सकते हैं? नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि इसका जो साइज़ है फोर्टीन एम बी, इस साइज़ का कोई भी ब्लॉक हमारे रैम के अंदर एग्जिस्ट ही नहीं करता। तो मैं इस प्रोसेस वन को यहाँ लोड ही नहीं कर सकता क्योंकि मेरे ये जो पार्टीशन के साइज़ हैं ये फिक्स हैं। तो यहाँ पर एक और प्रॉब्लम जो हमारे पास आती है वो है लिमिटेड साइज़, कि आपके प्रोसेस का साइज़ लिमिटेड हो जाता है। आपके पास अगर कोई बड़ा प्रोसेस आ चुका है तो आप उसको रैम के अंदर, मेमोरी के अंदर लोड नहीं कर सकते। इसके बाद एक और प्रॉब्लम जो फिक्स Partitioning में आती है वो है limitation in degree of multiprogramming.
कि हमारी जो डिग्री ऑफ मल्टी प्रोग्रामिंग है उसकी भी लिमिटेशन है। इसका क्या मतलब है कि हम जो रैम के अंदर नंबर ऑफ प्रोग्राम्स जो हम लोड कर सकते हैं वो भी लिमिटेड है। यहाँ पर मैं कितने प्रोग्राम्स लोड कर सकता हूँ आपको नज़र आ रहा होगा। मैं यहाँ पर सिर्फ चार प्रोग्राम्स लोड कर सकता हूँ क्योंकि मेरे पास यहाँ पर चार पार्टीशंस हैं। लेट्स सपोज मेरे पास ये फोर प्रोग्राम्स हैं तो मैं वन बाय वन करके इनको रैम के अंदर लोड कर देता हूँ। अब अगर एक और प्रोसेस आ चुका है पी फाइव, तो क्या मैं इसको लोड कर सकता हूँ यहाँ पर? नहीं कर सकता, क्योंकि मेरे पास यहाँ पर चार ही ब्लॉक्स है और चार ब्लॉक्स में ऑलरेडी प्रोसेसेस मौजूद होंगे। तो इसलिए इस प्रॉब्लम को आप कहते हैं limitation in degree of multi programming. यहाँ पर हम प्रोग्राम्स को लिमिटेड लोड कर सकते हैं। तो आज हमने बात की फिक्स Partitioning technique के बारे में, जिसमें हमने देखा कि Operating System इस टेक्निक के ज़रिए किस तरह से प्रोसेसेस को मेमोरी के अंदर लोड करता है और एग्जीक्यूट करता है, और हमने देखा कि इसके अंदर कौन कौन सी प्रॉब्लम्स आती हैं। अब ये टेक्निक बेसिकली एक पुरानी टेक्निक है जो अर्लियर कंप्यूटर के अंदर इस्तेमाल की जाती थी। आजकल हम डिफरेंट टेक्निक्स के ज़रिए मेमोरी को मैनेज करते हैं। वो टेक्निक्स क्या हैं वो हम आने वाले लेक्चर्स के अंदर देखेंगे। आई होप आपको फिक्स Partitioning का कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका होगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। Thank you very much.